लावकम इन माई यूटूब चैनल बच्चों यह आपकी हनी कॉम बुक जो टेस्ट बुक है उसका यह थर्ड चेप्टर है और इसका नाम है गोपाल एंडा हिल साफिस तो पहले ही आप यह जो चेप्टर है यह एक नई प्रकार का चेप्टर है आपने देखा है इसमें क्या ह होते हैं कहा है रहा है यह एक हम जामिक जनक आफेस्ट को सब्सक्रां और मतलब किताब और देक अंहें हैं इसलिए इसको कॉमिक बुक किया गया और एक कॉमिक बुक कंटेंस स्टोरी स्टूर्ड मैली थो फिक्चर्स इसका नतलब जो कॉमिक बुक होती है उसमें क्या होता है एक स्टोरी बताई जाती है लेकिन किसके दोरा पिक्चर्स के दोरा एक स्टोरी बताई जाती है तो वही आपका यह चेप्टर है बो पाल इंडा घिल्साफिस तो एक करेक्टर होता है राजा के दरबार में एक कर्टियर होता है। अर घिल्साफिस जो है एक मसदी है और अब हम लोग इसको लाइन वाइmpos देखते हैं कि के तरीके की कॉमिक बुक होती है देखो पहले यह कॉमिक बुक बताया ना इसमें जो है ना स्टोरी होती किसके द्वारा पिक्चर के द्वारा होती है तो देखिए सारी एक यह पिक्चर है यह पिक्चर है यह पिक्चर है और आपने इसको कॉमिक कॉमिक सापन कि हिलसा मचलियों का मौसम था मतलब उस समय हिलसा मचलियों के लावा और कुछ भी नहीं सोच रहे थे कुछ भी नहीं सोच रहे थे क्या केवल हिलसा मचलियों का व्यापारी सिवाए हिलसा मचलियों के और कुछ भी नहीं बेच रहे थे क्योंकि इतनी बाली मात्रा में हिल्सा मचली पाई जा रही थी, मिल लए थी कि केवल वो उसी के बारें चर्चा हो रही थी और उसी को बेचा जा रहा था ठीक, अब फिसर में सोल्ड नथिंग बट हिल्साइफिस इस सेकंड पिक्चर में देखतें हैं, फिसर में सोल्ड नथिं बट हिल्साइफिस फिसर में जो मचवारे हैं क्या कर रहे हैं, केवल बियापार ये बोला उए क्या बोला है , हो खरीद लो आज हिल्सा मचलीयों का मुल्द नहता हुआ है और यह second picture में देखिए है householders could talk of nothing but health service जो घर में रहने वारे लोग हैं वो लोग ही यही सोच रहे हैं केवल क्या सोच रहे हैं केवल health service केवल हिस्सा मसली की बारी यह सोच रहे है तो यह लोग आपसम बात कर रहे हैं How much did you pay for that health How much did you pay for that health हिल्सा के लिए तुमने कितना मुल चुकाया है इस हिल्सा मसली के लिए तुमने कितना मुल चुकाया तो वो बोलना है You wouldn't believe it If I told you मैं तुम्हें बताऊंगा तो आपको विश्वास नहीं होगा मतलब कि इतनी मात्रा मिल्सा फिस्स में लईती बस हर जगा के लिए उसी की चर्चा हो रही ही जिदर भी देखो तो क्या होता राजा के दरवार में होई ये ख़पर पहुचती है कि जो भी हो रहा है बस कि लए inside लिए ईस के लिए हिल्सा फिसके बारे में ही सोना जारा है जो भी बात कर रहा है हिलसाइफिस के वारे में बात कर रहा है तो कह रहा है यूर मजेस्टी, यू सुड हैव सीन दा हुज हिलसा आई काट इट वाज ये राजा का दरवारी है और ये राजा को बता रहा है क्या कह रहा है कि महराज आपने वह बड़ी हिलसा मसली देखी हूँगी, जो मैंने पकड़ी थी हैं वह थी कैसी थी पड़ी मसली थी तो राजा ये सुनके गुसे में आ जाता है क्योंकि जिदर भी देवो सब जगे हिलसा मसली की ही बात चल लई है जो भी है कि वो हिलसा मसली की ही ही चर्चा चल लई हर जगे तो stop it राजा कहता है stop it, बंद करो सब ये बंद करो are you a courtier or a fisherman क्या तुम दरवारी हो या कोई मचवारे, courtier में सोता है दरवारी, जो राजा के दरवारे में लोग रहते हैं, उनको दरवारी कहते हैं क्या तुम दरवारी हो या कोई मचवारे पिसर में मचवारे, ठीक मचवारा होता जो मचली पकड़ते हैं, अब देखिए, दा कार्टियर फिल साइलेंट, विद डाउन कास्ट आईज, क्या होता जो दर्वारी होते हैं, वो सब अपने आखों को नीचे डाल कर सांथ हो जाते हैं, और राजा की तरफ देखते हैं, और जर्वारी लोग जोई ये लोग खड़े हुए हैं, दिख रहे हैं याप पर, आपको, हाँ जोड़े हुए, तो अब राजा क्या बोलता है, कहता है, आई एम सोरी, आई लास्ट माई टैंपर, इट इस दा सीजन फॉर हिलसा फिस, एंड नोवन, आप वो राजा बोलता है, कि मुझे अफसोर्स है, मेरी मना इस्तती खराब हो गई थी, यह हिलसा तो मचलियों का मौसम ही है, यह मौसम कौन सा है, हिलसा मचलियों का ही मौसम, और किसी का नहीं, ठीक, कितनी बड़ी बात है, अब राजा को भी वही बात के बले आदा रही, कि हाँ, मैंने जो है, अप अब देखो, नेस्ट पर चन देखते हैं, अब इसमें, not even गोपाल can stop anyone from talking about health service, not even for five minutes, अब इसमें कह रहे हैं कि गोपाल, जो एक कौर्टियर और होता, दरवारी होता है, चालाक दरवारी होता, और शिया दरवारी होता है, इंटेलिजिन्ट होता है, वो कह रहा है, तो भी कितना, पांच मिनट के लिए, किसी को भी नहीं रोक सकता, ओ, I think, अब कौन बोलना है, ये गोपाल है, ये किंग है, अब हिल साथ गोपाल बोलना है, ओ, I think, I could, your majesty, ओ, मेरा विचार है, मैं वैसा कर पाऊंगा, my majesty means महराजा, ठीक, महराज, महराज, मुझे लग रहा है, मैं वो कर दूँगा, जो आप कह रहे हो, ठीक, तो, इस फ्रिक्चन दिखते है, then, let me see you, by a hujhansa, and bring it to the palace, without anyone asking you a word about it, अब इसमें राजा जो है, गोपाल के सामने एक चौनाती पेस करता है, challenge रखता है, क्या कहता है, तो, आप मुझे देखने का मौका दो, कि तुम किस परक पूछे, और हिलसा मचली को यहां लेके आओ, राजा कह रहा है, कि कोई भी आपको देखे नहीं, और आप से कोई पूछे नहीं, और ऐसी इस्तदीम, आप हिलसा मचली को यहां पर लेके आओ, और कोई आप से हिलसा मचली के बारे में कोई चर्चा ना करे, ठीक, होच I accept the challenge your majesty माराज मुझे आपकी चुनोती स्विकार है माराज मुझे आपकी चुनोती स्विकार है अब देखो क्या होता है अब यह जाता है गोपाल अपनी घर जाता है और क्या करता है कुछ दुनों बाद वाई इस यूर फेस साफ सेवन क्या आता कुछ दिनों के बाद आपके आदे चेहरे पर हजामत क्यों बनी हुई है शेविंग मिस हजामत शेविंग मिन जो शेव बनाते हैं दाड़ी अपनी बनाते हैं उसको हजामत भी बोलते हैं वो क्या करता है आदी बना ले था तो उसकी पतनी बोलती है कि आपके आदे चेरे वजामत क्यों होनी हुई है आदे चेरे पे दाड़ी क्यों होनी हुई है ठीक तो वो गोपाल बोलता है I am dressing up to buy a fish मैं मचली खरीजने के लिए अपनी ड्रेसिंग कर रहा हूँ मतलब विस्फूसा बना रहा हूँ ठीक What's the matter with you Why are you spearing yourself with ass तुमारे साथ क्या मामला है यह क्या कर रहे होगा आप अपने उपर राख क्यों पूत रहे हो ठीक आप अपने उपर राख क्यों पूत रहे हो इस मेरी मतलब पूत ना अपने चेहरे पर लगा रहा था और ass means राख आप अपने चेहरे पर राख क्यों पूत रहे हो अप गोपाल बोलता है I told you I am dressing up to buy a hilsa मैंने तो यह बताया तो है कि मैं hilsa मशली खरीदने के लिए ready हो रहा हूँ dress कर रहा हूँ बेश भूशा बना रहा हूँ कि अब देखो क्या होता है आगे वो जो गोपाल है अपनी बेश भूशा बना लेता है और क्या करता है फिर निकल पड़ता है घर से बाहर तब उसकी पतनी गोलती है listen to me please you can't possibly go out in those disgraceful wrecks what are you up to किरपया मेरी बास सुनो आप आप इन फटे पुराने सर्वना कपड़ों में बहार कदम नहीं रख सकते हो वकरी आप इस तरीके के कपड़े पैनके बहार कपड़े इस तरीके कपड़े पैनके बहार नहीं निकल सकते हो आपको यह क्या सूज रहा है आप यह क्या कर रहे हैं अप हिलसा बोल बुलओ है how many times must I tell you, मैंने कितनी बार तुमको बताया है I am out to buy a hoj hilsa phase मैं एक बड़ी hilsa मचली खरीदने के लिए जा रहा हूँ किसली यह जा रहा है, वो कहरा है कि मैं एक बड़ी हिलसा मसली खृतनी के लिए जा रहा हूँ लेकिन उसने यह नहीं पताया अपनी वाइप को पतनी को कि राजा ने उसको चुनोती दी उसकी तैयारी वो कर रहा है अब क्या होता हो निकल जाता है तो उसकी पतनी जो क्या सोच रही होती कि यहां पते दिखाए to him He's gone mad, मुझे लग रहा है बंपागल हो गया है वह अपनी ह teuसे के ली मुझे लग रहा है कि मुझे लग रहा है कि जूद कि ऑपाल के लिए अब जो next अब क्या करता है गोपाल ने हिल्सा मसली खरे ली यह मार्केट गया है मार्केट जाकर कि उसने एक हिल्सा मसली खरे ली और महल की तरफ चलना शुरू कर देता है किस तरफ महल की तरफ सुनना सुरू कर देता है और तभी वहां जो भीर खड़ी होती है यह बच्चा खड़ा है वो कह रहा है उसको देख हैसी आ रही है तो वो लोग कह रहे है अब इस वाली पिक्चर में देखिए यह लो आपसं चर्चा करें कि हाँ मुझे लग रहा है कि पागल व्यक्ति यह वहाई पागल व्यक्ति होगा हुश ऐसमाही व्यक्ति है अब क्या होता है देखो यह हिलसा फिस लेकर के गोपाल आ जाता है राजा कि दरवार पे ठीक, what do you want अब ये जो दर्वारी ये बोला है कि तुम्हें क्या चाहिए I want to see the king वो पल कहता है मुझे राजा से मिलना चाहता हूँ मैं राजा से मिलना चाहता हूँ अब देखाओ You can't see the king get away with you अब ये राजा जो दर्वारी ये दर्वाजे पर खड़ रहते हैं वो कह रहा है तुम राजा से नहीं मिल सकते हो दफाँ हो जाओ, भाग जाओ यहां से get away with you यहां से भाग जाओ, दफाओ जाओ गोपाल बिकेंट टू टांस और सिंग रावडली तब ही गोपाल क्या करता है वहीं पैलेस के मतलब महल के दर्वाजे पर वहीं पर जोर जोर से नाचनी रखता है और चिल्णानी रखता है ठीक, अब वो ऐसा क्यों करता है वो इसलिए ऐसा करता है कि उसकी आवाज को राजा सुन ले लेविश दर्वारी थे उन लोगों ये नहीं पैचान पाया कि ये गोपाल ही है उसका साती ही है अब देखो इंसाइड दा पैडेस महल के अंदर क्या हो रहा है दा मैन इस क्रेजी राजा के पास अवाज जा रही है जो बुचिल ला रहा है तो राजा कह रहा है महल के अंदर अब आज जारी हो करे लग रहा है ये विक्ती पागल है दा मैन इस क्रेजी वह विक्ती पागल है क्या थ्रूं हिम आउट अट वन्स उसे तरुंद बाहर फैंक दो I want to see the king let me in मैं राजा से मिलना चाहता हूँ मुझे अंदर जाने दो इस तरी की गवाजे आ रही है राजा के पास तक तब क्या को रहता है bring that man to at once राजा कहता है कि जाओ उस विक्ती को तुरंद मेरे पास लेकर आओ जाओ उस विक्ती को तुरंद मेरे पास लेकर आओ yes your majesty उसका जो कौर्टी दर्वारी हो गए था yes हाँ महाराज आपकी जैसी आग गया वैसा होगा अब वो लोग जाते हैं गोपाल को लेकर के आते हैं राजा के सामने देखो क्या होता गोपाल वाजब्राइब बिफोर दा किंग गोपाल को राजा के सामने पिस किया जाता है और कह रहे है इट्स गोपाल ये गोपाल है लोग उसको देखके कह रहे है इट्स गोपाल अरे ये तो गोपाल है दा मैन अब यहाँ पर जो दर्वारी लोग देख रहे है यह लोग नित पहचा लिए जो दरबारी है उसने पहचा लिए खाहरे यह तो गोपाल है देखो बोला है करा इटस गोपाल यह तो गोपाल है अब यह लोग अपसे बात कर रहे हैं दा मैन हैस लॉस्ट हिस माइंड मुझे लग रहा है यह विक्ती पागल हो गया है मुझे लग रहा है यह विक्ती पागल हो गया है इसका दिमाग खराब हो गया है अब यह बोल रही है इसके तब देखे क्या कह रहे है मेरे विचार में मुझे लग रहा है यह जख पूर मजाक है जक्तुमजाग मतलब राइडिकुलस लग रहा है जैसे कि ये कोई मजा की आदमी है अब देखो आगे इसमें देखो अब गोपाल राजा के सामने आ गया है ठीक गोपाल राजा के सामने आ गया वो देखते हैं और राजा भी पैचा लेता है घहां यह बागरिम गोपाल है कहते हैं आल लाइट गोपाल आउड विद इट वाई आर यू ड्रेस्ट अप इन दिस राइडिकुलस फैसन कह रहे हैं ठीक है गोपाल एह नाटक अब खत्म करो आपने ऐसी मुझा गिया बेजबूसा क्यों पहन के चला गया था वो क्या हिलसा फिस्ट खरीदने के लिए अब क्याता है अब वो बोला है गोपाल यूर मजेस्टी यू सीम टू हैव फॉर्गेट इस सम्तिंग महराज साइद आप कुछ भूल गए हैं महराज मुझे लग रहा है साइद आप कुछ भूल गए हैं अब फॉ भूल गया हूं क्या इस्ट्रेंजली अब यहाँ पर यह गोपाल बोला है इस्ट्रेंजली इनफ टू वन सीम्स टू बी इन इंट्रेस्टेट इन साविस टुड़े फ्रों दा मार्केट टू दा पैलेस एंड इन दा कॉर्ट नॉट असूल है जिस पोकिन है वर्ड है अब हिल्सा मचली में रुच ले रहा हूं बाजार से लेकर के महल तक और दरवार में किसी भी विक्ते ने हिल्सा मचली की बात नहीं की उसके बारे में किसी ने कुछ भी नहीं बोला मतलब यही राजा ने इनको चैलेंज दिया था कि आप हिल्सा मचली की बारे में बात ना करे तो इसलिए उसने क्या किया गोपाल ने ऐसा अपनी वेस भूसा बनाई जिससे लोग उसको देखें मचली कुना देखें तो ऐसा ही हुआ तो महां से ले करके महल तक आया और लोगों ने क्या मचली कुना देखकर गोपाल की वेस भूसा को देखा और लोगन उसी की चर्चा की Only then did the king remember the challenge he had thrown to Gopal तभी राजा को बचुनती याद आगए जो नहीं Gopal को दी थी हाँ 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 राजा हसता है करता well ठीक है हाँ ठीक है बदाई हो Gopal Congratulations बदाई हो Gopal आपको you have achieved the impossible once again तुमने एक बार फिर असंबब चीज को करके दिखाया है आपने एक बार फिर असंबब चीज को करके सिखाया है तो इस प्रकार से आपकी ये पूरी comic book जो है खतम हो जाती है यहाँ पर और क्याता Gopal जो है हिलसाफिस को लेके आजाता है लेकिन कोई भी उससे यह नहीं पूछता है कि हिलसाफिस के बारे में कोई बात नहीं करता है कि एवल उसकी वेसभूसा के बारे में बात करता है तो इस प्रकार से ये आपकी लैन बाई लैन डिस्क्रिप्शन भी कर दिया और बहुत ही इंट्रेस्टेड है ये कॉमिक वो टाइप कहा है बना हुआ है और आपको पसंद आया हुआ इसको आप अपनी दोस्तों साथ सेर करें सब्सक्राइब करें और कमेंट करें थैंक्स फॉर वाचिंग